पत्ना में नव विवाहिता की हत्या, पती ने पत्नी को कर दिया हत्या, इलाके में हरकंप मच गया है मामला पत्ना सिटी के मेहंदी गंच धाना इलाके के रानिपूर की जहां, रोहित कुमार आठ माहपूर भी ममता कुमारी के साथ लव मेरिज शादी किया विरोध करने पर हत्या कर दिया और शब को ठिकाने लगाने की तयारी में था कि पुलिस धावा बोल दिया और मौके से शब बरामत कर लिया साथ ही हत्यारा रोहित की मा के साथ देवा चौहान यश कुमार और अमन कुमार को भी गिरफतार किया गया है सूत्रों की माने तो यह तीनों शव को ठिकाने लगाने के ख्याल से था कि पुलिस को देख कर छत पर छुप गया था जिसे पुलिस ने दबोच लिया है, हत्यारा रोहित परार है और मा को जेल भीज दिया गया है और हमारी बहन का मांग करते थे पैसा का कुछ, पैसा का मांग करते थे और उसके बाद हमारते फिरते थे लेकिन ये बात हमको ख़बर मिलता था, तो हम लोग उतना दियान नहीं देते थे, लेकिन उसके बाद में देखें, रिसेंट कल सुनें, हमारी बहन को मार दिया गया है तो मार दिया का है तो उसके बाद में फिर सब आसपास से पता चला है जो लरकी को दास अंसकार करने का मतलब कोशिश कर रहे थे वो लोग तह हमने उस खबर को सुनते हुए संग से हमने पी पुलीश को रिपोर्ट किया तो पुलीश ने संग शेम मोके बादावत पर उनको पकड़ा है बस यह यहार क्या कहेंगे हम बस इंसाफ चाहते हैं बस और कुछ ने इंसाफ चाहते हैं अमारी बहन को जो वो लोग मिलके मारा और देखें जब वहां पकरने के बाद में तो यहां पर देखें गला में निसान भी था बनका अब डर हुआ है बस हमको इंसाब चाहिए और कुछ आपके क्या नम है जी हमा नमा बब्रु दास गुपाल दास जी हजारी महला जारी महला नून के चाड़ा है जाड़ी महला, वह जाड़ है लोहित कुमार वहितु कपत्नी ममता देवी कॉ dipping को रसोती है कि क्या जानकारी मिलेते हो हम लोग को अगर को शुटना से पता लगा घृस्ति वाले जितना थे और भी जई सभी आदागी घर को भिकर कि हृण कि लिए नहीं देट के लिए और किसी गिराफतारी भी इसमों लगारी जैनकारी गिराफतारी को गिराफतारी अगेर मेहला कोगा गिराफतार हुई है और यह दुग अब मेरा नाम सुधिर कुमार सी ये साइब